डिम्पल बहुत यंग थी और राजेशकन्ना बड़े सूपर स्टार थे यही कारण है कि कुछ समय साथ रहने के बाद दोनों सेपरेट हो गए डिम्पल कपाडिया ने राजेशकन्ना के साथ अपनी शादी के बारे में लेटिस इंटिव्यू में बात की और अपने उस experience को उन्होंने traumatic बताया डिम्पल कपाडिया का कहना था कि वो बहुत यंग थी समझने के लिए कि एक सूपर स्टार के जिंदगी कैसी होती है और उसकी जिंदगी में ये सब क्या चल रहा है स्टार्स और उनके अजीब गरीब behavior मुझे कभी समझ ही नहीं आये ऐसा इसलिए क्योंकि मैं खुद कभी स्टार नहीं थी डिम्पल ने कहा कि इतनी young age में उन्हें कुछ समझ ही नहीं आया बस वो बहुत ही dramatic थी mountains में जाती थी हवा भी चलती थी तो वो एकदम dramatic हो जाती थी इस drama के कारण ही उन्होंने आगे चलकर राजेश खना के साथ शादी की लेकिन शादी करने के बाद उनके साथ जो कुछ हुआ वो उनके लिए dramatic था वो दोनों बहुत अलग इंसान है वो राजेश खना के behavior को और उनकी बदलती life को कभी समझ ही नहीं पाई जी हाँ डिमपल का पार्या ने राजेश खना से जब शादी की तब वो superstar थे लेकिन बाद में राजेश खना का stardom fade होने लगा और राजेश खना अपनी situation को संभाल नहीं पाई और तब ही डिमपल और राजेश के बीच जगड़ होने लगे